हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे chapter number ten earth and universe के बारे में। ठीक है, तो अर्थ एंड यूनिवर्स चैप्टर में कौन कौन से किस किस टाइप के क्वेश्चन है ये हम देखना शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपके सामने है our solar system, earth and its landscape, sun moon stars, day and night, light and shadow, इन सभी के बारे में हमें पढ़ना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले our earth the very beautiful planet, जो हमारा अर्थ है वो बहुत ही खूबसूरत प्लेनेट है। It round like an orange, और ये एक ऑरेंज के जैसा दिखता है। Our earth is the only planet known for the plants and animals on it. देखिए, अर्थ एक, अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ पे आपके क्या होते हैं, प्लांट्स होते हैं, साथ ही साथ आपके एनिमल्स हैं। Earth has air and water, earth के पास क्या है, एयर है और वाटर है। Different land form like mountain, valley, plains, plateau, hills and water bodies like oceans, river E T C found on the earth. देखिए, अर्थ पे क्या है, माउंटेन्स हैं, वैलीज हैं, प्लेन्स हैं, प्लेटूज हैं, हिल्स हैं, वाटर बॉडीज़ हैं, ठीक है ना, जैसे कि ओशियन है, रिवर है, ये सारी चीज़ें आपकी कहाँ पे हैं, अर्थ पे हैं। Earth moves all the time, earth हमेशा मूव करती रहती है और अर्थ के पास दो टाइप के मोशन हैं, मूवमेंट्स हैं, और वो मूवमेंट कौन के हैं, ये हैं आपके रोटेशन और रिवोल्यूशन। अब देखिए रोटेशन क्या होता है, रोटेशन की वजह से हमारा दिन और रात होता है, बाकी रिवोल्यूशन की वजह से क्या होता है, सीज़न चेंज होता है। अब यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन क्या है, अभी तो डिस्क्रिप्शन ही पढ़ रहे हैं। Sun is the huge ball of fire that gives us heat and light. तो सन जो है वो आग का बहुत बड़ा गोला है और इससे हमें क्या मिलती है, और इससे हमें मिलती है लाइट और heat. It is our the nearest star, यानी कि अर्थ के सबसे नियरेस्ट स्टार अगर पूछा जाएगा तो कौन सा होगा, आपका सन। संद्रा सन कितना किलोमीटर दूर है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है, ठीक है ना, लगभग अप्रॉक्स माना जाता है। अब अगला आते हैं मून के बारे में पढ़ते हैं। Moon is our closest neighbour in the sky and has mountains and valley like earth, it has no air. देखिए जो मून है ना, मून भी सबसे ज़्यादा करीबी अर्थ का कौन है, मून है, सबसे पास में यही है। यहाँ पे भी माउंटेन्स हैं, यहाँ पे भी वैलीज हैं जैसे अर्थ पे हैं, और यहाँ पे एयर नहीं है, मतलब कि आप यहाँ पे सांस नहीं ले क्योंकि यहाँ पे हवा है ही नहीं। फिर है हवा इसलिए नहीं क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड नहीं है, वो सब चीज़ें आप बड़े क्लासेस में पढ़ेंगे, अभी क्लास टू में ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। It has no lights of its own, यहाँ पे कोई लाइट आपकी नहीं है। ये लाइट तो आप सोच रहे होंगे ये लाइट कहाँ से आती है, तो ये सन की लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। <clears throat> चलिए अब यहाँ पे आते हैं। It appears to change its shape as its moves around the earth, और देखिए ये अपने शेप को चेंज करता रहता है। और सन, देखिए अर्थ जो है वो सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है, और जो आपका मून है ये किसके चारों तरफ चक्कर लगाता है, अर्थ के, ठीक है। चलिए अब देखिए हमारे सोलर सिस्टम में देखिए अभी ये चीज़ें अपडेट हो गई हैं, अब नौ प्लैनेट हो गए हैं, प्लूटो को ऐड कर लिया गया है, ठीक है ना।
तो देखिए दोस्तों हमारे अब स्टार्स के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। हाँ, अब मैं आपको बताया था कि अब नाइन प्लैनेट हो गए हैं, नौवां प्लैनेट आपका प्लूटो, ठीक है। लेकिन आप नेट वेट पे सर्च करेंगे तो आपको आठ ही दिखेगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आते हैं। Stars are huge balls of fire very very far away us and twinkle in the sky at night. देखिए स्टार जो हैं वो भी आपके क्या हैं, ह्यूज बॉल्स ऑफ फायर हैं, और यहाँ पे ये हमसे बहुत ही ज़्यादा दूर हैं, ठीक है ना, और लेकिन रात में ये ट्विंकल करते हैं, ठीक है ना। चलिए अब देखिए सोलर सिस्टम में नाइन प्लैनेट है। सबसे पहले कौन है, मरकरी, फिर आपका कौन है, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, और यहाँ पे आपका छोटा सा क्या आएगा, प्लूटो। प्लूटो को क्या कहते हैं, ड्वार्फ प्लैनेट कहते हैं, बौना प्लैनेट कहते हैं, क्योंकि ये बहुत ही छोटा है, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं। Light help us to see things around us. देखिए अगर लाइट नहीं होगा तो हम किसी भी चीज़ को अपने आसपास में नहीं देख सकते। फिर है a shadow is the dark place where little or no light reaches anything that blocks light from passing through it, cast a shadow. देखिए क्या होता है कि जो शेडो होता है वो डार्क प्लेस में बनता है, ठीक है ना, और यहाँ पे जहाँ तक लाइट आपकी नहीं पहुँच सकती, ठीक। जैसे मान लीजिए कि लाइट कहीं पे जल रही है और मैं लाइट के आगे खड़ा हो गया तो मेरी शेडो आपकी सामने बनेगी, लाइट के अपोजिट साइड में बनेगी, ठीक है। और ये जो आप हमारा शेडो होता है ये हमेशा क्या होता है, ब्लैक कलर का होता है, ठीक है ना। ये लाइट को ब्लॉक करती है और बनता है क्या, शेडो। शेडो का मतलब परछाई, ठीक है ना, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं, परछाई। This is our solar system. तो सोलर सिस्टम है ये हमारा, ठीक। Planets, the sun and eight planets are the part of the solar system. और यहाँ पे कितने हैं आपके, एट प्लैनेट हैं, ठीक है ना। एट प्लैनेट आपके क्या हैं, सोलर सिस्टम के पार्ट हैं, ठीक है। लेकिन नाइन हो गए, आप ध्यान रखिएगा। These planets are round object that moves around the sun in a fix orbit. देखिए जितने भी प्लैनेट है ना, इनका एक रास्ता बनाओ, ऑर्बिट का मतलब एक रास्ता बनाओ, फिक्स रास्ता बनाओ, ये इसी रास्ते पे ही हमेशा चक्कर लगाते हैं, ठीक है ना, और कहीं भी नहीं, मतलब कि नहीं है यहाँ पे मरकरी है तो ये ऐसे चक्कर लगा देगा, ठीक है ना, ये ऐसे ही चक्कर लगाएगा, ठीक है ना, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है। चलिए तो दोस्त यहाँ पे ये डिस्क्रिप्शन खत्म होता है, क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है, which of the smallest planet in the our solar system. तो सबसे छोटा प्लैनेट दोस्तों क्या है, वो है आपका मरकरी, ठीक है। सबसे बड़ा प्लैनेट आपका क्या है, जुपिटर, क्या है, जुपिटर, ठीक है। वीनस को हम क्या कहते हैं, मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार के नाम से भी जानते हैं, पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहते हैं। अर्थ को हम कहते हैं ब्लू प्लैनेट, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। X is the farthest planet from the sun of the solar system, यानी कि वो ऐसा प्लैनेट है जो सबसे दूर है आपका सन से, तो वो कौन है, आप इसे जानते हैं, ये है आपका नेपच्यून। क्या है, नेपच्यून, ठीक है।
चलिए third number, a low land between the two mountain. देखिए ऐसी ऐसी ज़मीन जो दो माउंटेन्स के बीच में होती है और सबसे नीचे रहती है, ठीक है ना, तो उसे कहते हैं, देखिए जैसे यहाँ पे माउंटेन है, ठीक है ना, फिर यहाँ पे माउंटेन है, तो इस जगह को हम क्या कहते हैं, इस जगह को कहते हैं वैली। क्या कहते हैं, वैली कहते हैं, ठीक है ना, घाटी कहते हैं हिंदी में। Four number question, select the correct statement. Correct statement हमें बताना है। Unlike moon stars gives their own light. देखिए मून को छोड़ के बाकी सभी के पास क्या होती हैं, जितने भी स्टार्स होते हैं उनके पास अपनी लाइट होती है, ठीक है। चलिए question number five, Radha is playing in the garden, while playing she observe the sun towards her left. देखिए और देखिए ये क्वेश्चन बता रहा है कि जो she observe the sun towards her left, Radha facing north. देखिए राधा का जो फेस है ना वो आपका किधर है, वो आपका नॉर्थ के डायरेक्शन में है। तो हम बनाते हैं इसको कैसे, पहले देख लीजिए। देखिए नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ, ठीक है। अब मैं इसको पलट दूंगा, इसको पलट दिया, नॉर्थ यहाँ पे आ गया, ठीक है, नॉर्थ यहाँ पे आएगा तो ईस्ट यहाँ पे आएगा, वेस्ट आपका यहाँ पे आएगा और साउथ आपका यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो इसके लेफ्ट में यहाँ पे खड़ी है तो इसका लेफ्ट इधर होगा और राइट इधर होगा। तो लेफ्ट में इसके कौन सा डायरेक्शन है, ऊपर की साइड वेस्ट डायरेक्शन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वेस्ट डायरेक्शन। तो वेस्ट डायरेक्शन में क्या होता है, सूरज वेस्ट डायरेक्शन में क्या होता है, डूबता है और ईस्ट डायरेक्शन से निकलता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इवनिंग, क्योंकि इवनिंग में क्या होता है, सूरज डूबता है। चलिए question number six, the day and night are caused due to. देखिए डे और नाइट किसकी वजह से होता है, तो ये होता है दोस्तों रोटेशन की वजह से। और जो आपका अर्थ होती है वो अपने ही एक्सिस पे क्या करती है, मूव करती है। जैसे आपने लट्टू देखा होगा, लट्टू जब, अ, नाचता है तो क्या होता है, वो अपने एक्सिस पे इस तरीके से गोल गोल नाचता है। तो ऐसे ही, अ, अर्थ भी आपका नाचती है, ठीक है। चलिए seven number, select the option correct the X identify sequence. देखिए वीनस, वीनस के पहले क्या आता है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, मार्स, ठीक है, option number D. Question number eight, Harsh looked at the moon from his window. Harsh जो है वो मून को देखता है विंडो से अपने, वो बहुत ही, अ, बढ़िया तरीके से साइन कर रहा है, ठीक है ना। <clears throat> सॉरी दोस्तों। Where does the light come from, तो लाइट उसके पास कहाँ से आती है, मून के पास। Which make the moon shine, moon shine होता है। देखिए हाँ, जो देखिए जैसे यहाँ पे मून है, ठीक है ना, ये मून है, ये है आपका सन, तो सन की लाइट यहाँ पे अर्थ है, ठीक। तो सन की लाइट किस पे पड़ती है, मून पे पड़ती है, तो मून पे पड़ती है तो यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होके कहाँ पे आती है, अर्थ पे आती है, ठीक है। समझ में आ गया। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, moon reflect the light falling on it from the sun. Question number nine, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, select the correct match from the following. ठीक है, सबसे सही बात बतानी है आपको। वैली, स्मॉल लो माउंटेन नहीं, स्मॉल लो माउंटेन को हम वैली नहीं कहते हैं। पॉन्ड को हम स्टिल वाटर कहते हैं, बिल्कुल ठीक है। देखिए पॉन्ड जो होता है ना, ये चारों तरफ में ऐसे रहता है, यहाँ पे पानी आपका भरा रहता है, तो स्टिल है, मतलब कि ये स्टिल वाटर का मतलब क्या है, ये पानी कहीं बहता नहीं है, ये हमेशा वहीं पे रुका रहता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा तालाब, ये बिल्कुल सही दे रखा है, पॉन्ड इज स्टिल वाटर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, देखिए complete the following paragraph sequence word, sequence word. ठीक है, सबसे पहले शुरू करेंगे। सबसे पहले क्या है, अर्थ। ठीक है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे अर्थ। अर्थ क्या करती है, रोटेट्स करती है अर्थ। तो ये किस डायरेक्शन से कहाँ करती है, west to east, west to east. उसके बाद लिखा है इट्स ओन एक्सिस, अपने एक्सिस पे। Its rotation cause a day and night and also revolve around the sun. Sun के चारों तरफ रिवॉल्व करती है और साथ ही साथ इसके फिक्स पाथ को हम क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। ठीक है ना, तो इसका आंसर क्या बनेगा, option number A. Question number eleven <clears throat> लिखा है the given diagram shown the shadow pole of the different time on sunny day. In a diagram A the pole cast the shadow at the ten A M, predict what time the pole will cast the shadow diagram B. देखिए सुबह के टाइम जो होता है ना, जैसे मान लीजिए सुबह छः बज रहे हैं, सात बज रहे हैं, उस टाइम जब आप अगर किसी भी चीज़ की शैडो देखेंगे तो बहुत लंबी बनती है। ठीक है ना, लेकिन जैसे जैसे सन ऊपर जाता है, मतलब कि दिन बढ़ता हुआ जाता है, दस ग्यारह बजता है, शैडो धीरे धीरे छोटा होता जाता है। और शैडो सबसे छोटा आपका कितने बजे होता है, बारह बजे होता है। ठीक है ना, चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा है predict what the time pole with the cast shadow of diagram B. तो डायग्राम बी जो है इसका जो टाइमिंग है वो पूछा है। तो देखिए इतना बड़ा शैडो बना है तो या तो ये मॉर्निंग का टाइम होगा या तो इवनिंग का टाइम होगा। तो मॉर्निंग का टाइम यहाँ पे कुछ लिखा है, देखिए नाइन ए एम, तो इतने टाइम पे तो इतना बड़ा शैडो नहीं बनेगा। तो इस शाम के टाइम में हम देखेंगे चार बजे, शाम के चार बजे, ठीक है, शाम के चार बजे क्या होगा कि जो आपका शैडो होगा वो बहुत ही बड़ा होगा। तो इसका आंसर बनेगा option number D. Question number twelve, question number twelve क्या है, देखिए दो पोल हैं आपके, साउथ पोल नॉर्थ पोल। ठीक है, उसके बाद देखिए सन की तरफ अर्थ जब इस तरीके से चक्कर लगाती है तो जो पार्ट सन की तरफ होता है वहाँ पे होता है डे, और जिस तरफ अर्थ नहीं होता उधर क्या होता है, नाइट। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि इसमें से क्या सही है। ठीक है, तो जो एक्स वाले पार्ट है यहाँ पे दिन है, ठीक है, और वाई वाले पार्ट में क्या है, रात है। तो देखिए इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। क्यों? क्योंकि देखिए people in the part Y, तो पार्ट वाई में जो भी है तो रात है यहाँ पे, तो रात के टाइम क्या होगा, स्लीपिंग टाइम होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, Dash has no role change in the season at the different places of earth, ठीक है ना। मतलब किसका इसमें कोई रोल नहीं है कि जो सीजन्स होते हैं जैसे ठंडी, गर्मी, बरसात, ये सारे सीजन्स हैं, तो सीजन्स पे इसमें किस चीज़ का फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये है आपका रोटेशन का। रोटेशन की वजह से सिर्फ क्या होता है, सिर्फ आपको ये पता चलता है कि दिन हो रहा है या ना रात हो रही है। तो डे और नाइट सिर्फ और सिर्फ होता है आपका रोटेशन की वजह से, ठीक है ना। चलिए, जो अर्थ अपने एक्सिस पे टिल्ट है ना, तो ये टिल्ट होने की वजह से भी मौसम में बदलाव आता है, सीजन्स में बदलाव आता है। फिर है रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन की वजह से भी होता है, ठीक है। चलिए, लेकिन रोटेशन की वजह से नहीं होता है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे लिखा था नो रोल, तो रोटेशन का कोई रोल नहीं है आपका सीजन चेंज होने में। Forty number question, select the incorrect statement. Incorrect statement यहाँ पे क्या है, देखिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपका यहाँ से पूछा है, forest are the large covered area with tree, बिल्कुल ठीक बात है, फॉरेस्ट में बहुत ज़्यादा ट्री होते हैं, लार्ज एरिया होते हैं, ठीक है ना, ज़मीन पे। उसके बाद आपका बी नंबर लिखा है plateau is the high land which is flat on top, बिल्कुल ठीक बात है, प्लेटो जो होते हैं वो थोड़े से ऊँचे होते हैं, लेकिन उनका जो ऊपर का पार्ट होता है वो फ्लैट होता है, ठीक है। जैसे माउंटेन आप देखते हैं तो माउंटेन में इस तरीके से होता है ऊपर, ठीक है, लेकिन, अ, जो प्लेटो होता है वो इस तरीके से होता है, ठीक है, ऊपर एकदम फ्लैट रहता है। तो यहाँ पे लिखा है option number C, hill is small low mountain. देखिए हिल स्मॉल नहीं होता है, बड़ा होता है, और लो माउंटेन नहीं होता है, ये हाई माउंटेन होता है। तो यहाँ पे ये गलत, सॉरी यहाँ पे एक सॉरी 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 देखिए यहाँ पे इनकरेक्ट पूछे ना, तो इनकरेक्ट आपका ये होगा option number D, pond is large, pond small होता है दोस्तों, ना कि लार्ज होता है, ठीक है ना। और ये सराउंडेड थ्री साइड से नहीं होती है, ऑल साइड से आपकी क्या होती है, जितनी भी साइड चारों साइड से क्या होती है, सराउंडेड होती है, ठीक है ना। तो हिल जो है स्मॉल है, लो माउंटेन बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं फिफ्टीन पे। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है, original length of the flag pole five metre, approximate shadow length eight A M, eight A M पे क्या है सिक्स मीटर का है, और टेन ए एम पे फोर मीटर का है शैडो, ठीक है। और फ्लैग का पोल एक बजे कितना है, तीन मीटर है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि, uh, what is the approximate shadow of the five P M, यानी कि शाम को पाँच बजे कितना होगा, शाम को पाँच बजे इसका जो शैडो होगा वो बहुत ही बड़ा होगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर होगा it will be longer than six metre, यानी कि छः मीटर से भी ये बड़ा होगा, ठीक है। चलिए, क्योंकि शाम के टाइम में शैडो क्या होती है, बड़ी होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, Zaheer drew a diagram, Zaheer एक डायग्राम बनाता है, moon he saw in one night, जब वो मून को एक नाइट देखता है तो इसी तरीके से उसने फिगर बनाया रखा हुआ है, ठीक है। अब लिखा हुआ है of the moon looked like then why does the moon look different on the different nights. तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो मून है, मून का शेप क्यों चेंज होता रहता है, ये आपको बताना है। तो देखिए इसको मैं बताने जा रहा हूँ, अब ध्यान से सुनिए। Moon reflect the light from the sun, ये तो आपको पता ही है कि मून जो है वो सन की लाइट को क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे होता क्या है कि मून पे जो भी लाइट आपकी होती है, जो भी लिट यहाँ पे होती है, वो किसकी वजह से होती है, सन की वजह से। और जितनी पार्ट यहाँ पे लिट होती है वो हमें दिखती है, बाकी जिस पे लाइट नहीं पड़ती है <clears throat> moon के पार्ट पे, वहाँ पे क्या होती है, वहाँ पे अंधेरा होता है, डार्क रहता है, इनविजिबल रहता है, जिसे हम देख नहीं सकते। As the moon revolves around the sun, अब देखिए जो मून है वो अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाती है, रिवॉल्व करती है, ठीक है ना। उसके बाद सन अर्थ के चारों तरफ, which is itself revolve around the sun, ठीक है। और ये साथ ही साथ सन के भी चक्कर लगा ही रही है क्योंकि अर्थ के साथ ही चक्कर लगा रही है, ठीक है। फिर यहाँ पे है the area of the moon lit up by the sun changes, ठीक है ना। तो सन के चेंज होने की वजह से क्या होता है, उतना ही एरिया यहाँ पे लिट होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है ना। फिर ग्रेजुअली डिक्रीज होगा और ग्रेजुअली ये इंक्रीज होता है, ठीक है ना। तो इसी वजह से जो शेप है आपका मून का वो हमें दिखता रहता है, ठीक है ना। चलिए, तो मून के शेप में कोई चेंज नहीं होता है, मून जैसा का है वैसा ही रहता है, ठीक है ना। उसके रिवोल्यूशन करने की वजह से ही हमें क्या होता है, जितना ही पार्ट हमें दिखता है उतना ही पार्ट हम देख पाते हैं, ठीक है। चलिए, वैसे हम लगभग 56% पार्ट मून का देख सकते हैं अर्थ से ही। चलिए, तो इसका आंसर जो बनेगा दोस्तों, ये बनेगा आपका option number C, we only see the part of moon which is lit by the sun, यानी कि हम मून का वही पार्ट देख पाते हैं जहाँ पे उसकी लाइट, सन की लाइट पड़ती है। 17 नंबर क्वेश्चन आपका है, यहाँ पे आपको ये बताना कि शैडो कैसे बनेगा। तो देखिए टॉर्च है, यहाँ पे ये शैडो बनेगा तो यहाँ पे इस तरीके से शैडो बन जाएगा, ठीक है ना। इसका शैडो इसी पे बनेगा क्योंकि अब ये तो इतना इसको घेर ही लिया है, ठीक है, तो इसका शैडो यहाँ पे बनेगा। लेकिन अब ये यहाँ तक लाइट जा रही है तो इसका शैडो यहाँ पे बनेगा, मतलब कि पूरा आपको ऐसा ही दिखेगा, ठीक है ना। ये कोई राउंड नहीं बनता है, ये पूरा का पूरा ऐसे ब्लैक ही बनेगा। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए, अब यहाँ पे तो क्वेश्चन नंबर 18 पे Japan is called the land of rising sun. तो लैंड ऑफ राइजिंग सन से जानते हैं क्यों, क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे पहले जो सूरज निकलता है वो कहाँ पे निकलता है, जापान में, ठीक है। और इंडिया में पूछे कहाँ पे निकलता है तो निकलता है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पे निकलता है, अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, ठीक है। समझ में आ गया आपको। <clears throat> अब यहाँ पे देखते हैं तो विकास कह रहा है sun is the closest star to earth. देखिए दोनों लोग की बातें सही हैं, राइजिंग सन भी कहते हैं जापान को और आ, सबसे क्लोजेस्ट स्टार जो है अर्थ का वो है सन। तो दोनों लोग की बातें सही हैं, तो इसमें लिखेंगे both Suhani and Vikas are right. Incorrect statement पे आ जाएंगे, यहाँ पे हमें बताना है कि इनकरेक्ट क्या है। तो सबसे पहले लिखेंगे Mars is the hottest planet of the solar system, बिल्कुल गलत बात है। ये कौन है, वीनस। वीनस सबसे गर्म प्लेनेट है।
Object that give out their own light called non luminous. देखिए ऐसे ऑब्जेक्ट जो आपको लाइट देते हैं उसे हम कहते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट, ना कि नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो नॉन काट देंगे, उसे हम कहते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट। फिर है Earth is the fifth largest planet of the solar system, बिल्कुल ठीक बात है, अर्थ जो है वो पांचवा सबसे बड़ा प्लेनेट है, ठीक है। और अगर पूछा जाए सन के क्रम में, सन के क्रम में सन के किस नंबर पे है, तो पहले है मरकरी, वीनस और फिर है अर्थ, यानी कि थर्ड नंबर पे है। थर्ड नंबर पे ये पोजीशन में है सन से, और, आ, बड़े लार्जेस्ट प्लेनेट में देखा जाए तो पाँचवें नंबर पे है। फिर है four number question, a shadow is always found in the opposite side of the light. So बिल्कुल ठीक बात है, तो ये दोनों सही हैं, ये दोनों गलत हैं। मैंने आपको बताया था कि शैडो जो होता है अपोजिट साइड में ही बनता है लाइट के। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था इनकरेक्ट क्या है, तो पहला और दूसरा इनकरेक्ट है, तो उसका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी पे। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या है, natural satellite of the earth. तो यहाँ पे नाइन और फोर लिखा है, तो नाइन में क्या है आपका यू आर ए, फोर्टीन में क्या है एन यू एस। तो यूरेनस क्या नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ है? नहीं, गलत है। कौन है? मून है। Hottest planet of the solar system four twelve seven, four कितना है एम ई आर, फिर ट्वेल्व पे है सी यू आर वाई मरकरी, ठीक है। फिर ये भी गलत है, हॉटेस्ट प्लैनेट आपका मरकरी नहीं है, कौन है? वीनस। फिर है smallest planet of the solar system, smallest planet कौन है? टू थ्री, टू थ्री है आपका मार्स, एम ए आर से, ये भी गलत है। सबसे स्मॉलेस्ट प्लैनेट क्या है आपका? Mercury. Largest planet of the solar system, तो एट नंबर पे क्या है? जे यू, टेन पे क्या है? पी आई, फिर है टी ई आर फिफ्टीन पे। तो जुपिटर सबसे बड़ा प्लैनेट है, बिल्कुल ठीक बात है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना, यही बस इसमें करेक्ट है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो देख के आपको मज़ा आया कि नहीं आया, ठीक है ना, पढ़ने में मज़ा आया कि नहीं आया ये आप बताइएगा। और साथ ही साथ ही मेरा गूगल पे नंबर है, अगर आप कुछ पैसे पे करना चाहते हैं कर सकते हैं, नहीं करना चाहते कोई बात नहीं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।